नमस्कार, मैं आपका दोस्त अमित। स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर एक बार फिर से आपके प्यार और आपके रिस्पेक्ट के लिए स्टूडेंट्स तहे दिल से शुक्रिया। गाइज आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा टीचिंग ऑफ commerce. जो बच्चे bachelor of education Chaudhary Ranveer Singh से या MDU से अपने एग्जाम देंगे तो commerce टीचिंग सब्जेक्ट जिन बच्चों के पास है तो उनके लिए कुछ इंपॉर्टेंट जो मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूं ताकि ये वाले क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर आए और आप अच्छी तरह से अपने एग्जाम को अटेम्प्ट कर पाओ। तो गाइस सबसे पहले commerce के अंदर क्या आएगा, मीनिंग, नेचर और aims and objective and value of teaching of commerce, यानी कि मीनिंग आ सकता है आपका, इसका नेचर आ सकता है, aims and objective and values of teaching of commerce in school life या फिर टीचिंग के अंदर। ये वाला क्वेश्चन डेफिनेटली गाइस कैसे न कैसे घुमा फिरा के आपका आ सकता है। अगला जो क्वेश्चन है गाइस, मैं सेम आपकी बात करूंगा tax, taxonomy and behaviour objective in commerce. ठीक है गाइज, ये वाला क्वेश्चन भी डेफिनेटली आएगा आपका टैक्सोनॉमी वाला, इसको जरूर आप पढ़ के जाना। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आपको मिलेगा। अगला है meaning, what is the meaning of commerce, importance and step of pedagogical analysis. ये वाला क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में घुमा फिरा के दिया जा सकता है, तो इस क्वेश्चन को भी प्लीज आप बिल्कुल रेडी करना। अगला जो क्वेश्चन है, explain the pedagogical analysis on the topic of advertisement and cash book. ये वाला भी क्वेश्चन क्या गाइस, जो commerce के बच्चे हैं वो भली भांति समझते होंगे, जो आपका एडवर्टाइजमेंट है और आपका जो कैश बुक है उससे रिलेटेड जो पेडागोजी, पेडागोजिकल जो आपका एनालिसिस है, इसके बारे में डेफिनेटली आपसे एग्जामिनर पूछ सकता है और आपको पता भी होना चाहिए। अगला जो पांचवा क्वेश्चन है वो हम लोग डिस्कस करेंगे कि define curriculum and discuss the principle of curriculum. ठीक है, ये है उसके बाद commerce के जो है, तो ये वाला जो आपका क्वेश्चन है गाइज, ये वाला क्वेश्चन भी आपके अंदर आएगा, इसको भी प्लीज मेमोराइज करके आप डेफिनेटली जाना। Discuss the skill of stimulation various and skill और ई लर्निंग के बारे में, ये वाला भी क्वेश्चन गाइज आपके एग्जाम में आएगा, इसको भी जरूर आप रिवाइज करके जाना। अगला है continuation and comprehensive evaluation, discuss in the detail in the process of CC. <clears throat> ये वाला क्वेश्चन भी हर टीचिंग सब्जेक्ट के अंदर घूम सकता है, रोटेट हो सकता है, अलग-अलग सीरीज के अंदर आपको मिलेगा, इसको भी जरूर से जरूर आप पढ़ के जाना, ये वाला भी आएगा। आठवां क्वेश्चन है problem solving method, explain its merit and demerits. ये वाला भी क्वेश्चन गाइज आपका डेफिनेटली आ सकता है टीचिंग सब्जेक्ट के अंदर, इसको भी जरूर आप पढ़ के जाना। अगला है नौवां question, meaning, importance, type of इवैल्यूएशन इन commerce, ठीक है, मीनिंग क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, टाइप क्या है और इसका जो मूल्यांकन है commerce के अंदर, वो सारी डिटेल आप बताइए, वो आपसे एग्जामिनर पूछ सकता है। अगला जो है शॉर्ट नोट में आपके लिए आ सकता है value of teaching of commerce, ठीक है, वैल्यूज क्या है ऑफ टीचिंग commerce की, वो आप बताइए। Need of lesson plan in commerce, ये वाला भी डेफिनेटली आ सकता है। ई जो है आपका E reasons on teaching learning material, ये वाला भी गाइस डेफिनेटली क्वेश्चन आएगा आपका। अगला है स्कोप ऑफ टीचिंग commerce, ये वाला भी आ सकता है। और लास्ट जो आएगा वो है अकाउंटेंसी, अकाउंटेंसी के बारे में पूछा जा सकता है। तो होप गाइज ये सारी की सारी वीडियो जो मैं आपको बना रहा हूँ ये डेफिनेटली आपके एग्जाम में आएंगे और डेफिनेटली इनको आप अच्छी तरह से मेमोराइज करना ताकि मैक्सिमम नंबर के आप लोग एक्वायर कर सको। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लग रहा है प्लीज़ इसके लिए अपने कमेंट्स, अपने जो भी चीज़ आप देना चाहते हो, राइट लाइक और डिसलाइक जो आप दे सकते हो, प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना क्योंकि आने वाले वक्त के अंदर इस प्रकार की बेहतरीन और खूबसूरत जो वीडियो है वो हम लोग आपके लिए बना सके और अच्छे मैक्सिमम मार्क्स आपके लिए आ सके। और सभी बच्चों को ऑल the best है जिनका कल का एग्जाम है और बाकी और बच्चों का जो नेक्स्ट टाइम एग्जाम है उनके क्वेश्चन पेपर भी जल्द ही आपके हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको मिलेंगे। तो thank you so much guys.